गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज Hindi Grammar में हम अपना सेकंड ऐसे लर्न करेंगे। तो सेकंड ऐसे का टॉपिक हमारा है गाय मतलब कि काउ। आपको पता है, गाय जो है वो हमारे देश में पूजी जाती है, बहुत ही पूजनीय मानी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाय एक पालतू पशु है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, गाय जो है वो एक पेट एनिमल के रूप में पाली जाती है तो इसीलिए गाय को हम पालतू पशु बोलते हैं। यह सफ़ेद, काले और भूरे रंग की होती है। गाय जो है वो कई रंगों की होती है, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, काला, सफ़ेद और भूरा। इसके चार पैर और दो सींग होते हैं। आपको पता है सभी जानवरों के ज़्यादातर चार पैर होते हैं और गाय के दो सींग भी होते हैं। गाय की एक लंबी पूंछ होती है। अब बात करते हैं कि गाय खाती क्या है। गाय घास व चारा खाती है। क्या खाती है? गाय घास खाती है और चारा खाती है। गाय हमें दूध देती है। आप सब बच्चे दूध पीते होंगे तो गाय हमको क्या देती है? दूध देती है। और दूध से हम और भी कई तरीके की वस्तुओं को बनाते हैं, खाद्य पदार्थों को बनाते हैं। जैसे कि आप सब बताइए क्या क्या बनाते हैं। हम मक्खन बनाते हैं, घी बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, दही बनाते हैं और क्या बनाते हैं सोचो। और हम पनीर भी बनाते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम दूध से बनाते हैं। और दूध को हम पीते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, इसका दूध स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। हमारे देश में गाय को माता के समान पूजते हैं। ये मैंने आपको ऐसे के स्टार्टिंग में ही समझाया था, जो गाय है वो हमारे देश में पूजनीय होती है। तो चलिए एक बार दोबारा से हम ऐसे को रिवाइज कर लेते हैं और मेरे साथ साथ आप लोग भी बोलेंगे और बाद में इसको अपनी नोटबुक्स पर नोट डाउन करेंगे। गाय एक पालतू पशु है। यह सफ़ेद, काले और भूरे रंग की होती है। इसके चार पैर और दो सींग होते हैं। गाय की एक लंबी पूंछ होती है। गाय घास व चारा खाती है। गाय हमें दूध देती है और इसका दूध स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। हमारे देश में गाय को माता के समान पूजते हैं। तो ये था हमारा सेकंड ऐसे, जिसका टॉपिक क्या था? गाय। ये आपको अपनी नोटबुक्स पर नोट डाउन करना है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमारा सेकंड ऐसे किस टॉपिक पर है। सॉरी, सेकंड नहीं, थर्ड। हमारा थर्ड ऐसे है मोर पर। मोर मतलब कि पीकॉक। जैसा आपने देखा था, गाय जो है वो हमारे देश में पूजनीय मानी जाती है, माता के समान पूजी जाती है। उसी प्रकार जो मोर होता है वो हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी माना जाता है। It is the national bird of India. यह बहुत ही सुंदर पक्षी होता है। आप लोग, आप बच्चों ने अगर मोर को देखा है तो आपने देखा होगा, ये बहुत ही सुंदर पक्षी होता है। जब ये अपने पंखों को फैला देता है तो इसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है। इसके पंख रंग बिरंगे होते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके जो पंख होते हैं वो काफ़ी रंग बिरंगे होते हैं। ये देखिए, इसके जो पंख हैं कैसे हैं, काफ़ी कलर, काफ़ी सारे रंग हैं इसमें, कलरफुल होते हैं। इसकी गर्दन लंबी होती है, ये इसकी गर्दन है और ये लंबी होती है। इसकी गर्दन का रंग नीला होता है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा। इसकी जो गर्दन यानी कि नेक है, इसका कलर कैसा है? इसका कलर ब्लू है, यानी कि नीला। बादलों को देखकर मोर पंख फैलाकर नाचता है। कहा जाता है जब बारिश होने वाली होती है तो जो मोर होता है वो जैसे ही बादल घिर आते हैं उनको देखकर मोर जो है वो अपने पंखों को फैला लेता है और फैलाने के बाद नृत्य भी करता है, यानी कि नाचता भी है। मोर को बारिश में नाचना बहुत अच्छा लगता है। मोर के पंखों से सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई जाती हैं। मोर के जो ये पंख होते हैं इनसे कई तरीके की सुंदर चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कि क्या-क्या बना सकते हैं, भगवान जी की पोशाक बनाते हैं, ड्रेसेस बनाते हैं, कोई भी डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं। तो ये दोनों ही ऐसे आपको अपने शब्दों में अपनी नोटबुक्स पर नोट डाउन करना है। देख लेते हैं कि हमें होमवर्क में क्या करना है। हमें होमवर्क में दोनों ही ऐसे अपनी नोटबुक्स पर नोट डाउन करने हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Good bye.